स्वागत है आपका MHR news media house Rajasthan में। दोस्तों, आज विश्व वन्य जीव दिवस है। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 20 दिसंबर उन्नीस को विलुप्त होते जा रहे विश्व वन्य जीवों और वनस्पतियों को संरक्षण देने और जागरूकता लाने के लिए हर साल 3 मार्च को इस दिवस को विश्व वन्य जीव दिवस के तौर पर मनाने का निर्णय लिया गया। रानी। लो। और देखिए क्या खूबसूरत नजारा है दोस्तों, नर और मादा की जोड़ी यहाँ मौजूद है। मादा का नाम है रानी। देखिए कितना कुर्रा रही है हम पे, हम इसका खाना खाने आए जैसे। बोलोगे कुछ? नाम बताओगे अपना? देखिए दर्शकों, क्या लाजवाब दृश्य है। इस खूबसूरत मगर जबरदस्त फुर्तीली और खतरनाक मादा panther को जब हमने करीब से दिखाना चाहा तो किस अंदाज में इसने दिखाया अपना मिजाज। जैसे चेतावनी दे कह रही हो, अरे ओ मीडिया वालों, ज्यादा मेरे करीब ना आना वरना मारूंगी ऐसा पंजा कि भूल जाओगे वीडियो बनाना। दर्शकों, वैसे तो ये बात एक मजाक है, परंतु मादा panther को करीब से दिखाने का हमारा एक उद्देश्य आपको जागरूक और सचेत करना भी है, ताकि आप कहीं भी ऐसे वन्य जीवों का अवलोकन या भ्रमण करते समय इनके बहुत करीब जाने की बेवकूफ़ी या भूल ना करें। उत्साह में या अति उत्सुकतापूर्वक ऐसे वन्य जीवों से कोई प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए कोई छेड़खानी भी ना करें। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत यह वन्य जीव उल्लंघन के रूप में आता है। इन वन्य जीवों को देखते समय आप एक मानवीय और समझदार बने और वीडियो में दिखाए जाने वाले दृश्य को दोहराने की भूल ना करें, यह घातक सिद्ध हो सकता है।
बड़ा जो काम है वो ये है कि हमें पब्लिक के अंदर, बच्चों के अंदर खासतौर से अवेयरनेस लानी होगी, तभी हम इस वन्य जीव वन्य जीव दिवस जो हम मना रहे हैं या कोई भी चीज़ हम मना रहे हैं, इसके अंदर जब तक हम ये बातें बच्चों तक नहीं समझा पाएंगे, पब्लिक को अवेयर नहीं कर पाएंगे, हमारा पर्पस पूरा नहीं होगा।
दर्शकों, वैसे तो आप जानते हैं कि इंसान और पशु पक्षी ही इस धरती पर सजीव प्राणी माने जाते हैं। सजीव मतलब वो प्राणी जिसमें हड्डी, त्वचा, खून, बाल, नाखून, आंख, नाक, कान आदि अंग मौजूद हों, जो सांस लेता हो और चल फिर सकता हो। वैसे तो हम इंसान आज के अति भौतिकवादी, अति भोगवादी युग में स्वस्थ और सुखी जीवन जीने के लिए एकमात्र जरूरी साधन सिर्फ और सिर्फ धन संपदा को ही मान बैठे हैं, परंतु इस धन संपदा से भी ज़्यादा जरूरी है संपदा वन संपदा यानी जैविक संपदा। आप जानते हैं आज के लगातार खत्म होती जा रही इस जैविक संपदा से वो इंसानी जीवन खतरे में पड़ता जा रहा है। लगातार मानव आयु कम होती जा रही है। वो मानव जीवन जिसको हम अधिक से अधिक उम्र तक भोगना चाहते हैं और इस मानव शरीर को अंतिम सांस तक हर बड़ा सुख देना चाहते हैं, पर इंसानी जीवन की सांसों की उम्र कम होने का खतरा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। और जानते हो क्यों दोस्तों? क्योंकि हमने जैविक संतुलन को खतरे में डाल दिया है और इस जैविक संतुलन को बनाए रखने की महत्वपूर्ण कड़ी है वनस्पति और वन्य जीव।
वो पेड़ पौधे, वो पशु पक्षी जो इस धरती पर इंसानों के बाद दूसरे एकमात्र सजीव प्राणी हैं, वो भी खतरे में पड़ते जा रहे हैं। हमारे जीवन को स्वस्थ और लंबी उम्र के लिए ज़रूरी है इन वन्य जीवों और पशु पक्षियों का भी जिंदा रहना, ताकि जैविक संतुलन बना रहे। कैसा लग रहा है आपको वही जो डेली का रूटीन है आपका, उससे अलग हटके यहाँ पे इन वन्य जीवों को देखना एक परिवार के रूप में?
वैसे तो अच्छा लगता है वन्य जीवों को संरक्षण मिले, अच्छे से उनकी देख रेख हो। हम सब भी यही चाहते हैं कि जो जनता जनार्दन रहती है वो सब देखने आए, लेकिन जो सहूलियत हम उन्हें खुले में महसूस करते हैं, पर वो उन्हें वो महसूस भी अगर यहाँ पर जो पिंजरे में रहते हैं उन्हें अगर सही तरीके से संरक्षण मिले, उनकी देख रेख हो, जो उन्हें वहाँ जंगलों में घूमने को मिलता है वो यहाँ भी मिलना चाहिए।
तो आइए वन्य जीव दिवस पर ऐसे ही वन्य जीवों को देखने के लिए आज हम आपको ले चलते हैं कोटा शहर के नयापुरा स्थित एकमात्र चिड़ियाघर में। लुप्त प्राय होते जा रहे ऐसे भांति भांति के वन्य जीवों और उनकी अटखेलियों को देखना बच्चों को ही नहीं बल्कि हर उम्र के इंसान को लुभाता है। कितना मनोरंजक होता है उनके चेहरे के हाव को देखना। और थाम के रखिए अपना दिल दर्शकों, अपनी सांसें थाम के रखिए। अब आप देख रहे हैं कोटा के सबसे अनोखे घर में भरे पूरे वन्य जीवों के परिवार के सबसे मुख्य चतुर, चालाक, सुंदर और खतरनाक सदस्य, जिसे आप मुखिया भी कह सकते हैं, बिल्ली प्रजाति की श्रेणी में आने वाला बड़े आकार का पशु चीता, जिसे कहा जाता है कि दुनिया में सबसे फुर्तीला और तेज दौड़ने वाला जानवर है। जी हाँ दोस्तों, चिड़ियाघर के इस नर और मादा चीते की जोड़ी इस कोटा चिड़ियाघर का सबसे मुख्य आकर्षण है। दोनों की आपस में बड़ी गजब जुगलबंदी है। नर चीते का नाम राजा है और मादा का नाम रानी है। इन वन्य जीवों की देखरेख करने वाले चिड़ियाघर के कर्मियों ने बताया कि राजा के बराबर की डीलडौल वाला चीता आसपास के जंगलों में भी नहीं है। ये है वो बेरक जहां इसको खाना दिया जाता है। आप देख सकते हैं कितना शांत प्रिय होकर बैठा है अभी ये, जैसे हमें पहचानता हो। आइए देखते हैं इस बेरक की सीमा कहाँ तक है। आप देख सकते हैं ये खाना की जगह से निकल कर बाहर अपने ओपन स्पेस में जा रहा है। इंसान के बाद इस धरती पर दूसरा सजीव प्राणी माने जाने वाला पशु पक्षियों, जीव जंतुओं का घर। अब जो पशु इस दृश्य में आप देख रहे हैं, लोमड़ी की प्रजाति का कुत्ते से थोड़े बड़े आकार का गठीले बदन वाला फुर्तीला जानवर भेड़िया है। ये भी अक्सर झुंड बनाकर अपने शिकार पर हमला करता है। इस दृश्य में जो पशु आप देख रहे हैं उसका नाम है जरक। कुत्ते की प्रजाति का आने वाला ये जरक लकड़बग्गा भी कहलाता है, जिसे अंग्रेजी में हाइना कहा जाता है। कहा जाता है इसके जबड़े व दांत इतने मजबूत होते हैं कि ये हड्डी भी चबा जाता है। झुंड में रहने वाले ये जरक समूह में सबसे ज़्यादा खतरनाक और एकजुट होते हैं और एक बार तो शेरों को भी पीछे हटने को मजबूर कर देते हैं।
और ये देखिए, धरती पर सबसे बड़े आकार का, सबसे ज़्यादा वजन वाला और सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी शुतुरमुर्ग, जिसे अंग्रेजी भाषा में ऑस्ट्रिच कहा जाता है। कितनी जिज्ञासा लिए हुए देख रहा है हमारे कैमरे में, जैसे जान लेना चाहता हो सब कुछ। क्या करना चाहते हो ये वीडियो बनाकर? क्या करोगे हमारे लिए? क्या खास लाए हो हमारे लिए?
ये है शुभम किंग, है ना, उधर उधर है ना? हाँ, ये शुभम किंग, शुभम।
मछली घर के संचालक व वन्य जीव प्रेमी रऊफ खान ने जलवायु जीवों पर जानकारी देते हुए बताया कि वर्तमान दौर में समुद्री जीव जंतु अत्यंत दबाव में हैं। उन पर जलवायु परिवर्तन तथा प्रदूषण का बहुत अधिक असर हुआ है। तटीय प्रजातियां विलुप्त होने की कगार पर हैं और उनका अत्यधिक दोहन किया जा रहा है। एक तिहाई वाणिज्यिक मत्स्य भंडार इसीलिए समाप्त हो गया है क्योंकि मछलियों को लगातार पकड़ा जाता है। दूसरी ओर अन्य कई प्रजातियों, बड़े समुद्री पक्षियों से लेकर कछुओं तक संकट मंडरा रहा है। इस मौके पर रऊफ खान ने मछली घर घूमने आए लोगों को जीव संरक्षण की जानकारी दी एवं बच्चों को उपहार भी दिए। कितने तरह की मछली प्रजाति यहाँ पर आपके यहाँ इस एक्वेरियम में मौजूद है, इस मछली घर में मौजूद है?
यहाँ पे कम से कम नहीं मेरे पास 70 से 75 तरह की मछलियाँ मौजूद हैं और हमेशा हम इनको अलग-अलग तरीके से दिखाते हैं ताकि लोगों को नई प्रजाति की जानकारी मिले।
हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं कोटा उप वन संरक्षक कार्यालय में वन सेवा अधिकारी के तौर पर सहायक वन संरक्षक अनुराग भटनागर जी। अनुराग जी, कितना जोखिम भरा, कितना चुनौती भरा और कितना जिम्मेदारी भरा मानते हैं अपने काम और अपने पद को?
मेरा पद सहायक वन संरक्षक वन्यजीव कोटा और शेरगढ़ और भैंसरोड़गढ़ सेंचुरी का मेरे पास चार्ज है। मैं राजस्थान वन सेवा का अधिकारी हूँ। बहुत इंटरेस्टिंग है जॉब, बहुत ही चैलेंजेस से भरी हुई है, लेकिन बहुत अच्छी जॉब है हमारी।
नित नए अनुभवों का सामना करना पड़ता है आपको इन वन्य जीवों के साथ रहते हुए। वन्य जीवों एवं वनस्पतियों के संरक्षण एवं उनके बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए और उन वन्य जीवों की उचित देखभाल के लिए क्या समझते हैं आप कि उचित संसाधन आपको उपलब्ध कराए गए हैं या आप उनमें आ, कितनी और चाहते हैं, सरकार से अपेक्षा करते हैं कि आपको जो संसाधनों की कमी पड़ रही है वो आपको उपलब्ध कराए जाएँ?
मैं राजस्थान वन सेवा का अधिकारी हूँ, मैंने आपको बताया, भारतीय वन सेवा के अधिकारी हमारे डी एफ ओ साहब यहाँ पे रहते हैं। तो मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि हमें जो संसाधन उपलब्ध कराए गए हैं वे काफ़ी हद तक पर्याप्त हैं, लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि हमारे यहाँ अधिकारियों की कमी है। आज हमारे यहाँ जिस पद पर मैं आज बैठा हूँ, हमारे पूरे राजस्थान के अंदर लगभग 270 पद हैं वहाँ पे, लेकिन हम लोग सिर्फ 66 लोग हैं जो उस पर काम कर रहे हैं, यानी कि 200 पद हमारे वैकेंट पड़े हुए हैं। That is a big problem. Even then मैं ये कहूँगा कि हमें जो संसाधन उपलब्ध कराए गए हैं उसके साथ यदि मैं दिन रात मेहनत करता हूँ तो मैं काफ़ी हद तक जस्टिफाई कर पाता हूँ। और इसमें जैसे आपने कहा कि अवेयरनेस के लिए और पब्लिक से जो हमें सपोर्ट मिलता है उसके लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि और हम लोग ये कर भी रहे हैं, हम अवेयरनेस प्रोग्राम्स खूब चला रहे हैं। मैं अपने डिवीज़न की बात कर रहा हूँ, मैं पूरे राजस्थान का मैं नहीं बता सकता हूँ, पर हमारे डिवीज़न में हम लोग गाँव में जाते हैं, स्कूल्स में जाते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं और वहाँ पे जो बच्चे लोग हैं उन बच्चों को हम एक तरह से अवेयर करते हैं कि एक वाइल्ड लाइफ की क्या इंपॉर्टेंस होती है, वन्य जीवन में क्या क्या चीज़ें, क्या क्या प्रॉब्लम्स वहाँ पर आती हैं। और जितने सिर्फ जंगल के सिर्फ जंगल के अंदर जाके मैं ये कहूँ कि सिर्फ मैं टाइगर को देखना चाहता हूँ, दैट इज़ नॉट इंपॉर्टेंट. हमें एक बच्चे को ये समझाना होता है कि जंगल में जाके, किसी भी सेंचुरी में जाके सिर्फ मैं ये ढूंढूँ कि वहाँ पे मुझे टाइगर मिला या panther मिला या वहाँ पे मुझे ये एनिमल्स मिले हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं। इसके साथ साथ ये भी इंपॉर्टेंट है कि वहाँ कितनी तरह की प्रजातियाँ हैं, वहाँ पे कौन कौन से पेड़ पौधे उगते हैं, वहाँ पे एक दीमक भी है तो उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, यदि बर्ड्स हैं वहाँ पे तो बर्ड्स की क्या इंपॉर्टेंस होती है जो हमारे पूरे पारिस्थितिक तंत्र को स्ट्रॉन्ग करके रखती है। तो इस, इस तरह से यदि हम ये बातें इन बच्चों के अंदर इनकलकेट करते हैं, ये बातें उनको समझाते हैं, तो कल को जब वो बड़े होंगे तो वो एक पर्यावरण के लिए एक अच्छा एटीट्यूड अपनी तरफ रखेंगे, उनका एक विज़न होगा उसके बारे में। आज जो मुझे लगता है वो I can be wrong also कि आज की जो हमारी सोसाइटी है उसके अंदर लोग बाग अवेयरनेस की बातें करते हैं पर्यावरण के लिए, लेकिन they are not that much aware. आप देखेंगे पर्यटन के लिए लोग बाग जंगल में जाते हैं, लेकिन साथ साथ वहाँ पे वो सिर्फ अपने एंजॉयमेंट के लिए जा रहे हैं, they are not concern about animals, wild life. वहाँ पे जाते हैं, कुछ भी खाते हैं और फेंक देते हैं इधर उधर। तो हमें बच्चों में ये बात बचपन से पैदा करनी पड़ेगी कि भाई आप वहाँ पे जाते हैं तो किसी भी वन्य जीव को डिस्टर्ब नहीं करें, वहाँ पे कोई भी गंदगी ना फैलाएं, वहाँ पे आप जाते हैं तो एनिमल्स का हैबिटेट को किसी भी तरह से डिस्टर्ब नहीं करें। तो ये बातें यदि हम बच्चों को समझाएंगे तो वो एक नई जनरेशन में हमें बहुत बड़ा उससे सपोर्ट मिल सकता है। ये मेरा इसमें मानना है।
आपने बताया कि संसाधनों की तो कमी ज़्यादा नहीं है, संसाधन पर्याप्त हैं, लेकिन अधिकारी और स्टाफ कर्मचारियों की कमी ज़्यादा है। तो आपको लगता है कि उन कर्मियों की कमी होने की वजह से आप पर अतिरिक्त दबाव है?
डेफिनेटली ये तो मैं कहूँगा, क्योंकि मुझे खुद ये लगता है कि आज मेरे पास एक जहाँ मेरी पोस्टिंग है उसके साथ साथ मेरे पास चार एक्स्ट्रा चार्जेस हैं। मेरी पोस्टिंग भैंसरोडगढ़ के अंदर है, उसके साथ साथ मेरे पास शेरगढ़ सेंचुरी का भी चार्ज है, उसके साथ साथ मेरे पास अभेड़ा बायोलॉजिकल पार्क का भी चार्ज है, उसके साथ साथ मेरे पास जू कोटा जो है उसका भी चार्ज है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं सबके साथ जस्टिफाई जस्टिफिकेशन नहीं कर पा रहा हूँ। मेरा जो कैलिबर है, जितनी मैं मेहनत कर सकता हूँ उत, उतना मैं पोटेंशियल
सॉरी टू इंटरप्ट यू, अपने काम के साथ आप जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं।
एग्जैक्टली आप मैं आपको इस बात को ऐसे एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि जैसे मैं आज भैंसरोडगढ़ में हूँ, भैंसरोडगढ़ से शेरगढ़ जो है वहाँ पे मेरी पोस्टिंग है, एक्स्ट्रा चार्ज है मेरे पास, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस 180 किलोमीटर है। अब आप देखिए, यदि आज मैं भैंसरोडगढ़ के अंदर काम कर रहा हूँ, how can I work in Shergarh? यदि शेरगढ़ में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं उसको उतनी अच्छी तरह से नहीं कर पाऊंगा जितनी कि यदि मैं शेरगढ़ में बैठा होता और शेरगढ़ में बैठ के मैं वहाँ पे उसके पूरे वर्क करता तो मैं कर पाता। अब मेरे पास एक पूरी सेंचुरी भैंसरोडगढ़ का काम मैं कर रहा हूँ, साथ साथ मैं अभेड़ा का काम कर रहा हूँ, साथ साथ मैं शेरगढ़ का काम। I am trying my best, मैं अपना पूरा पोटेंशियल लगाता हूँ, पूरी मेहनत करता हूँ, इवन देन मैं उसके साथ उतना जस्टिफिकेशन नहीं कर पा रहा हूँ जितना मैं कर सकता हूँ। I think so.
आज विश्व वन्य जीव दिवस है। उन लुप्त प्राय होते जा रहे और पर्यावरण और जैविक संतुलन में बहुत अहम भूमिका निभाने वाले इन वन्य जीवों और वनस्पतियों को संरक्षण एवं जागरूकता प्रदान करने के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
सर, मैं यही संदेश देना चाहता हूँ कि हम सभी को मिलकर ये ना सोचा जाए कि ये जो काम है वन संरक्षण का, जिसके अंदर वन्यजीव भी आते हैं, पेड़ पौधे भी आते हैं, कीड़े मकोड़े भी आते हैं, सभी चीज़ें आती हैं, उसका दायित्व तो सिर्फ वन विभाग के ऊपर है। जब तक हम इसको एज ए होल नहीं लेंगे, हम सभी सिटीजन्स ऑफ इंडिया जो हैं इसकी जिम्मेदारी नहीं समझेंगे कि हमें सबको मिलकर इन सब इन सब वन्यजीवों को, इन वनस्पतियों को, इन कीड़े मकोड़ों को, सबको हमें बचाना है। यदि हम किसी एक भी तंत्र को यहाँ से हम हटा देते हैं तो हमारा पूरा पूरा पारिस्थितिक तंत्र डिस्टर्ब हो जाता है। ये चीज़ हमें समझनी होगी और ख़ासतौर से वन विभाग को और दूसरे विभागों को इसमें अवेयरनेस वाला काम ज़्यादा करना होगा। हम लोग अपना काम बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं, हम ड्यूटी करते हैं, हम अपने पेपर्स लिख देते हैं, सारी फाइलें हम सिस्टमेटिक चलाते रहते हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा बड़ा जो काम है वो ये है कि हमें पब्लिक के अंदर, बच्चों के अंदर खासतौर से अवेयरनेस लानी होगी। तभी हम इस वन्य जीव वन्य जीव दिवस जो हम मना रहे हैं या कोई भी चीज़ हम मना रहे हैं, इसके अंदर जब तक हम ये बातें बच्चों तक नहीं समझा पाएंगे, पब्लिक को अवेयर नहीं कर पाएंगे, हमारा पर्पस पूरा नहीं होगा। मैं अपने एक सेंचुरी के अंदर बैठ के काम कर सकता हूँ, अपनी ड्यूटी पूरी कर सकता हूँ, अपने पेपर्स पूरे कर सकता हूँ, अपनी फाइलें पूरी कर सकता हूँ, लेकिन अनटिल एंड अनलेस मैं ये मैसेज कि वाइल्ड लाइफ कितनी इंपॉर्टेंट है हमारे जीवन के लिए, मनुष्य के जीवन के लिए, ये बात जब तक मैं बच्चों को नहीं समझा पाऊंगा या मैं पब्लिक को नहीं समझा पाऊंगा, उनको अवेयर नहीं करूंगा, तब तक पूरा पर्पस सॉल्व नहीं हो पाएगा।
media house rajasthan से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ये देखिए, पानी का राजा मगर महाराजा। मगरमच्छ को पानी में रहने वाले सबसे खतरनाक, कपटी, धूर्त जलीय जीव भी कहा जाता है। अपने शिकार पर छुपकर वार करने में इसे महारत हासिल होती है। यह अपनी दोनों आंखें बाहर निकालकर बाकी पूरा शरीर पानी के अंदर छिपा कर रखता है और जैसे ही कोई जानवर प्यास बुझाने के लिए पानी पीने आता है, उसे गर्दन से दबोचकर पहले तो पानी में अंदर तक ले जाता है। पानी में मगरमच्छ की ताकत कई गुना बढ़ जाती है, इसलिए बड़े से बड़े आकार वाला पशु भी इसके आगे कमज़ोर पड़ जाता है और बड़ी आसानी से शिकार पर काबू पा लेता है। आमतौर पर मगरमच्छ का रंग स्लेटी, थोड़ा भूरे रंग का होता है, जो मटमैले पानी में आसानी से घुल मिल जाता है। राजा, राजा।
जी, पर्यावरण तो आपके और हम और पूरे विश्व के लिए बहुत ही ज़रूरत है, पर पर्यावरण के संरक्षण के लिए हम ऐसा नहीं कि जंगलों को काटते रहें, पेड़ पौधों को काटते रहें। हमें प्रत्येक मनुष्य को, अब वैसे तो हम मनाते हैं, जन्मदिन मनाते हैं, हमने कैंडल लिया और फूंक दिया, पर हमें हर दिन किसी न किसी का बर्थडे रहता है, तो क्यों ना हम जिसका बर्थडे हो वो अपने बर्थडे पर एक पेड़ लगाए, तो निश्चय ही पूरी भारत नहीं पूरे विश्व में भारत का नाम अव्वल रहेगा और पर्यावरण संरक्षण के लिए हम सब उत्तरदायी रहेंगे।